1968 की सुबह तकरीबन चार बजे 20 साल की Barbara mackle नाम की एक लड़की अपनी माँ के साथ कहीं जाते समय रास्ते में एक होटल में ठहरी, लेकिन तभी अचानक किसी ने उनका गेट खटखटाया, जिसने बाद में Barbara को किडनैप किया और उसे एक जंगल में ले जाकर ज़मीन में ज़िंदा गाड़ दिया। आखिर कौन थी ये लड़की और कौन थे ये किडनैपर जिसने इस भयानक घटना को अंजाम दिया? हम ये सब सभी जानेंगे, लेकिन इससे पहले मैं बता दूँ, मेरा नाम है उदित और आप देख रहे हैं mysterious File का एक धमाकेदार एपिसोड। 1968 के टाइम 20 साल की Barbara mackle अपने घर से दूर अमेरिका के जॉर्जिया राज्य के अटलांटा शहर में एमोरी यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, जिसे वहाँ रहते एक दिन हांगकांग फ्लू हो गया और अपनी बेटी की इस कंडीशन के बारे में जानकर एक दिन Barbara की माँ जैन Mackle उसे वापस अपने घर फ्लोरिडा लाने के लिए घर से निकली। क्योंकि उस टाइम क्रिसमस की छुट्टियाँ भी नज़दीक थीं और ऊपर से फ्लू के चलते उसकी तबीयत भी ठीक नहीं थी। इसलिए Barbara अपनी माँ के आने के बाद उनके साथ गाड़ी में बैठकर घर के लिए निकल गई। लेकिन बीच रास्ते में पहुँचने पर उन्हें लगा कि वो जल्दी घर नहीं पहुँच पाएँगे, इसलिए उन्होंने रास्ते में मौजूद rodeway inn नाम के एक होटल में रुकने की सोची और होटल में जाकर वहाँ एक रूम लिया। लेकिन 17 दिसंबर 1968 की सुबह तकरीबन चार बजे जब वे दोनों बैठकर कुछ बातें कर रहे थे, तभी अचानक किसी ने उनके रूम का गेट खटखटाया, जिस पर Barbara की मां ने पूछा कि कौन है, तो उन्होंने खुद को पुलिस वाला बताया। जो पुलिस की ड्रेस में थे उनमें से एक व्यक्ति ने Barbara को बताया कि तुम्हारे बॉयफ्रेंड स्टीवर्ट का एक भयानक कार एक्सीडेंट हो गया है, जिसकी हालत बहुत ही खराब है और उसे एक हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है। ये बात सुनकर Barbara को शौक लगा और वो रोने लगी और बिना कुछ सोचे Barbara ने गेट खोल दिया और उन्हें अंदर आने दिया, ये सोचे बिना कि उन्हें कैसे पता चला कि Barbara इस होटल में रुकी है। लेकिन जैसे ही Barbara ने गेट खोला, वैसे ही मास्क पहने एक आदमी बंदूक के साथ रूम के अंदर घुसा और उसके पीछे मास्क पहने एक महिला भी अंदर आई और इसके बाद तुरंत उन्होंने क्लोरोफॉर्म निकाला और Barbara की मां के मुंह को पकड़कर थोड़ी देर में उन्हें बेहोश कर दिया, जबकि Barbara के सर पर बंदूक रख दी। इसके बाद उन्होंने Barbara की मां को रस्सी से बांध दिया और Barbara को बंदूक की नोक पर अपने साथ ले गए। Barbara ये समझ चुकी थी कि उसे किडनैप कर लिया गया है और फिर ये लोग उसे होटल के बाहर खड़ी ब्लू वोल्वो गाड़ी में जबरन बैठाल कर अपने साथ ले गए। इसके बाद ये लोग डिकेटर शहर से लगभग 45 मील दूर बने एक जंगल में ले गए और वहां पहुंचकर Barbara को गाड़ी से बाहर निकाला Barbara ने देखा कि उसके सामने एक बहुत बड़ा गहरा गड्ढा खुदा हुआ है। ये सब देखकर उसने ये भाप लिया कि ये ज़रूर उसके साथ कुछ भयानक करने वाले हैं। ये गड्ढा किसी कब्र के समान था, जिसे इन लोगों ने पहले से ही खोद कर रखा था, जो तकरीबन 19 से 20 फुट गहरा था। इस गड्ढे के अंदर कांच का एक ताबूत रखा गया था। इसके बाद इन दोनों किडनैपर ने जबरन उसे पकड़कर इस ताबूत में लिटा दिया और बंदूक की नोक पर Barbara को लिटाकर उसके हाथ में एक पेपर थमाया, जिस पर kidnapping लिखा था और जबरन उसे ये पेपर पकड़वाकर मुस्कुराने के लिए कहा। इसके बाद उन लोगों ने उसकी ये फोटो खींची। ये सब करने के बाद उन लोगों ने ताबूत को बंद कर दिया और उस पर मिट्टी डालने लगे। इन लोगों ने ये ताबूत इस तरीके से बनाया था ताकि अंदर ऑक्सीजन आती जाती रहे। इसके लिए इन्होंने कुछ पाइप लगाए थे। दरअसल ये दोनों किडनैपर Barbara के पिता से एक बड़ी रकम लेना चाहते थे, क्योंकि Barbara के पिता उस टाइम के एक बहुत बड़े बिल्डर थे जिनके पास पैसे की कोई कमी नहीं थी। इन लोगों ने Barbara की जो फोटो ली थी उसे सबसे पहले निकलवाया और फिर उस फोटो को एक लेटर के साथ Barbara के घर पे भेज दिया, जिसमें लिखा था कि Barbara को किडनैप कर लिया गया है, तो आप जल्दी से पाँच लाख डॉलर का इंतजाम करो। उस टाइम के पाँच लाख डॉलर आज के लगभग साढ़े तीन मिलियन डॉलर के बराबर है। उस लेटर में ये क्लियर लिखा था कि जब तक हमें पैसे नहीं मिलेंगे तब तक Barbara इस ताबूत से बाहर नहीं निकलेगी। इसके बाद Barbara के पिता ने बैंक से पैसे निकाले और किडनैपर द्वारा बताई गई जगह पर पैसे लेकर पहुंचे। लेकिन जब वो उनसे मिलने वाले थे तभी वहां से एक पुलिस की गाड़ी निकली, जिसे देखकर किडनैपर भाग गए। दरअसल उन्हें लगा कि इन्होंने पुलिस को बुला लिया है, इसलिए वो लोग डर गए और भाग गए। ये सब होने के कुछ टाइम पहले Barbara की मां को भी होश आ चुका था, जिन्होंने किसी तरह अपने आप को उन रस्सियों से छुड़ाया और तुरंत पुलिस को फोन किया। पहली बार किडनैपर से न मिलने के बाद Barbara के पिता ने पुलिस से हेल्प लेने की सोची। दरअसल Barbara के पिता उस समय के एक नामी व्यक्ति थे, इसलिए वे सीधे एफबीआई के पास पहुंचे और उन्हें सब घटना के बारे में बताकर हेल्प मांगी। इसके बाद एफबीआई इस केस की जांच में जुट गई। दरअसल जिस टाइम वो किडनैपर पुलिस की गाड़ी को देखकर भागे थे, उस बीच वो अपनी गाड़ी को वहीं पे छोड़कर भाग गए थे, जो बाद में पुलिस को मिल चुकी थी, जिसकी जांच करने पर पता चला कि ये गाड़ी किसी George deacon नाम के व्यक्ति के नाम पर रजिस्टर्ड है। इन सबके बीच Barbara के पिता को अपनी बेटी की टेंशन होने लगी, जिसके बाद उन्होंने किडनैपर को कॉल करके दूसरी जगह मिलने को कहा और इस बार किडनैपर को पैसा मिल चुका था। यानी उन्होंने जहां पैसा रखने के लिए कहा था वो लोग वहां से पैसा लेकर चले गए, लेकिन पैसा मिलने के बाद उनका कोई पता नहीं था। Barbara के पिता ने उन्हें कई बार कॉल किया, लेकिन उनका कॉल नहीं लगा। इन सब के बाद Barbara के पिता को और भी टेंशन होने लगी कि अब उनकी बेटी का क्या होगा।
इसके बाद Barbara के पिता पुलिस से मिले और उन्हें सब बात बताई। इसके बाद वो भी एफबीआई के साथ मिलकर उसे ढूँढने लगे। इन सब के बीच एफबीआई ने उस गाड़ी के मालिक George deacon को ढूंढ लिया, जो पुलिस को मियामी में मिला और वो ताबूत बनाने का काम किया करता था। लेकिन जब पुलिस उसके ठिकाने पर गई तो वहाँ पुलिस को कई सारे लेटर पड़े मिले, जो Gary Krist के नाम पे थे। जिसके बाद पुलिस को पता चला कि George deacon वास्तव में Gary Steven Krist है, जो कैलिफ़ोर्निया का एक भगौड़ा अपराधी है, जिसने 14 साल की एज में छोटे मोटे अपराध करना शुरू कर दिया था और पुलिस के पास इसका एक अच्छा खासा क्राइम रिकॉर्ड था। दरअसल Gary Krist ने जेल से बाहर आने के बाद अपना नाम बदल लिया था और इन सब के बाद 20 दिसंबर को पुलिस ने इसे अरेस्ट कर लिया, जो पुलिस को एक दलदल में छिपा मिला। इसके बाद पुलिस ने इससे सख्ती से पूछताछ की और पूछा कि Barbara को तुमने कहाँ छिपा रखा है। इसके बाद इसने पुलिस को कई जगह बताई, जिस पर पुलिस ने अपनी कई टीमें बनाई और Barbara को जंगल में ढूंढना शुरू कर दिया, जिसके काफ़ी टाइम बाद पुलिस को Barbara मिली, जो किस्मत से तिरासी घंटे बाद भी अभी भी ज़िंदा थी, लेकिन उसकी कंडीशन काफ़ी ख़राब थी। ताबूत से निकालने के बाद उसे तुरंत हॉस्पिटल भेज दिया गया और दूसरी किडनैपर जो एक महिला थी, उसे लगभग ढाई महीने बाद ओक्लाहोमा से अरेस्ट किया गया। इस लड़की का नाम ruth eisemann-schier था। दरअसल इस घटना के बाद इस लड़की ने जॉब के लिए एक हॉस्पिटल में अप्लाई किया था और जॉब के लिए उसके फिंगरप्रिंट डाटा में डाले गए थे, जो पुलिस को गाड़ी से मिले फिंगरप्रिंट से मैच हुए। इसके बाद पुलिस वहां गई और इसे अरेस्ट कर लिया। इसके बाद कोर्ट ने रूथ को सात साल की सजा सुनाई, लेकिन उसे सिर्फ़ चार साल ही जेल में रहना पड़ा और Gary Krist को उम्र कैद की सजा सुनाई, लेकिन दस साल बाद वो पैरोल पर बाहर आया और वापस आकर उसने कोर्ट से माफ़ी के लिए अप्लाई किया, जिसके बाद उसे छोड़ दिया गया। बाहर आकर उसने मेडिकल की पढ़ाई करी और इंडियाना में एक हॉस्पिटल में डॉक्टर बन गया, लेकिन कुछ टाइम बाद किसी कारण उसका लाइसेंस रद्द कर दिया गया और 2006 में कुछ टाइम बाद उसे फिर से अरेस्ट किया गया, क्योंकि वो ड्रग स्मगलिंग में शामिल था। और Barbara ने आगे चलकर अपने कॉलेज के बॉयफ्रेंड से शादी कर ली। दरअसल Gary Krist का रूथ के साथ अफेयर था और वो उसके साथ यूरोप जाना चाहता था, इसलिए उन्होंने एक अमीर महिला को kidnapping का प्लान बनाया, जिसके लिए उन्होंने कई अमीर महिलाओं की लिस्ट बनाई, लेकिन बाद में Barbara mackle को अपना टारगेट बनाया और फिर उसका पीछा करना शुरू कर दिया और मौका मिलने पर उसे किडनैप कर लिया और इस कांड को अंजाम दिया। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.